हाई गाईज, वेलकम बेक वाई चानल, मैं हो सुगा मौल, मेरी चानल पर फिरसेखबर आपका स्वाज़त है तो अगेन आज मैं आप लोग के साथ एक वेट लॉस पर टॉपिक लेकर आएगा और यह जो मैं आज आप लोगों को चीज बताने वाली हूं यह मैंने भी थोड़े दिन पहले किया था जब मुझे लग रहा था कि मेरी पेट के पास, मेरी जांगू के पास, मेरी कमर के पास थोड़ा सा फैट आ गया रहे और यह कीन मानिये, विदिन टैंग डेज मुझे वो जो फैट है, वो मेल्ट होता हुआ दिखाई दिया क्योंकि आप सब जानते हैं कि जो पेट का फैट है या कमर का फैट है जांगो का पैट है यह इस पैशली इस लिए आता है, कि जब हमारा खाना डाइजेस्टिंग होता है, जब हमारा डाइजेसिक सिस्टम प्रॉपर काम नहीं करता है और वो फैट के रूप में उन्हीं क्यों फैट करेंगा है एक चीज़ आपने देखी होगी कि जो लोग मसाला खाते हैं या फिर मसाले वाले या खुछ भी जो भी चीज़ खाते हैं उनके साथ प्रॉब्रम क्या होती है कि उन्हें पेट की बहुत प्रॉब्लम होती है और पेट की प्रॉब्रम की वज़े होन इस अलाइवा के और उस मसाले के तुर उसे पुरा लिका वेड़े हैं जिसके तुर उनका खाना नहीं पच्छ पाता है डाजिस्टो नहीं अच्छ होता है इसके वज़े से पेट के असपास और पूरी लोग बॉड़ी पॉट में उनका फैट वह भी बहने रहता है तो यह इसके तुर नहीं चिक यह पहां कि असपास बॉड़ा कि पॉड़े आपके लिगा है तो तो यह लोग भी ले सकते हैं। उस स्ट्रॉंटें उनका रिज़े स्ट्स्टो स्स्ट्रारू पार रहत तरिज़े तुरह पुड़ेगा थाट उनकी यह जो जो है उस यह जो एग़ करेगा आपकी फुल बॉड़ी में यानि कि जो सलाइवा आप थूग देते हो उसे आपके पेट में इस ड्रिंक के तरू वो सलाइवा ही पूरा काम से पेट में जाकी करेगी और आपका जो है बजन बहुत देजी से घड़ना स्टार्ट होगा तो मैं इतनी बात कर चुकी हू तो अब इसको और ज्यादा मैं वीडियो को नहीं बढाती हूँ और चलिये चलते हैं वीडियो की तरह तो फ्रेंट्स इस तरह से आपको चार कप पानी तेना है यानि टोटल एक लिटर आपको इसे बना के रखना है तो मान के चलिए यह मेरा जो कप है वो 250 ml का है यानि टो तो इस तरह से आपको इसमें चार कप पानी जो है वो लेना है तो आपको पांच कप इसे पानी लेना है यानि कि आपको टोटल मेरेजमेंट की एक लिटर का होगा और अभी मैं आग बताऊंगे कि आपको इसे किस तरह से लेना है एक लिटर पानी लेने के बाद आपको इस कि एक बीटर पानी में आपको तीन टेबल स्पॉन जो है वो सॉक डाले हैं ऐसे भर भर के आपको डालना है बिल्कुँ खाली नेगर और इसे आपको बॉयल होने देना तो यह बॉयल हो रहा है बॉयल होने में मान के चलिए 5-10 मिनट लगेगा जब एक बॉयल अच्छे से आपको इसे उसके बाद 2-3 मिनट तक बॉयल होने देना है देन इसे ढख कर रख देना है ताकि सारे इस्ट्रेक्ट इस पानी में आ जाए तो फ्रेंट जब यह इस तरह से बॉयल होने लगे दैन आपको अपनी गैस जो है वो धीरी कर देनी है और धीरी गैस पे आपको उस बंद करके दन अपना इसे प्रेट को ढख के रख देंगे दन उसके बाद जब फुड़ा सा थंड़ा हो जाएगा अभी आगे कर प्रोस्स मैप को दिखाती हूँ तो अभी मैं इसे 2-3 मिनट इसे पकने दूंगी तो 2-3 मिनट हो चुके हैं दन इसके बाद मैं गैस को करू अभी मैं आगे आप इसे बात करूंगी तो फ्रेंट्स पांच मिनट हो चुके हैं और आपको क्या करना है एक स्ट्रेणर से इसे ऐसे या बगोने या किसी भी आपके पास कैटल हो जिसमें पानी गरम रहता हो या फिर आप किसी कैटली ने से डाल दीजे या फिर जिसमें चाय को बते हो या अपके शुब है आप को या किया करना है या सुबे सबसे पहले इसे लें तो आपको फर्स आप इसे मौरू इसे एक ले अए लीना ही लेना है चा designs display 2021 खाने के बाद सब को यसे खाता है बहुत टेस्टी रहता है digestive system को बहुत ही boost करता है metabolic rate को बहुत बूस्ट करता है और मैंने आगे benefits बताए हैं कि किसलिए भी तो इसके साथ आपको इस तरह से यह लेना है और इस और benefits में बताती हूं तो वीडियो में बने रही है I hope guys आपको मेरा यह आज का वीडियो पसंद आया होगा और आपने देखा कि कितना ज़्यादा अच्छा है और बहुत ही सस्ता मैट थरड़ हार कोई अपॉर्ट कर सकता है ऐसा नहीं है कि कोई मुझे आगे बोले कि आप तो सिर्फ महंगे महंगे प्रोड़िक बताती है ऐसा नहीं है बिल्कुल मैं बहुत ही affordable प्रोड़ेक्ट भी लेके आती हूं I hope guys आपको मेरा यह आच्छा वीडियो पसंद आया होगा